हेलो फ्रेंज, अक्सर कहा जाता है कि बच्चों की अच्छी सेहत के लिए और उनके वजन को संतूलित करने के लिए हमें वो सारे खादेबरदार्ग उन्हें खिलानी चाहिए ताकि उनकी शरी को भरपूर पोशन मिल सके और उनका वजन और हाइप दोलो ही सही एज में सही तरीके से बढ़ सके इसलिए मैं आज आपको बताने वाली हूँ अपनी इस वीडियो के जरीए कि आप अपने बच्ची को घी का सेवन कराएं और यदि आप अपने बच्चे को घी का सेवन कराते हैं तो उससे बच्चे को कौन कौन से फायदे हो सकते हैं। जब भी घी खाने की बात हाती है तो बड़े लोग काफी ज्यादा संकोच करते हैं। क्योंकि वो ये सोचते हैं कि जब भी हम घी का सेवन करेंगे तो उसकी वज़े से हमारी शेरी के अंदर फैट बढ़ जाएगा। लेकिन अगर यही बात हम बच्चों के लिए करें तो ये काफी अच्छा माना जाता है। यदि आपका बच्चा एक वर्ष से उपर है यानि कि एक साल से बड़ा हो गया है तो उसके वज़न को संतूलित करने के लिए और सही वज़न के लिए आप रोजाना उसे उसके खाने के अंदर घी की मातरा डाल कर दे सकते हैं। घी के अंदर प्रकर्टिक रूप में काफी उर्जा होती है जो बच्चे के शरीर के अंदर उर्जा भरती है और पूरे दिन के लिए उसे एनरजी भी देती है। तरीके से ग्रोथ कर पाता है। उनका तंतरी का तंतर और इम्यून सिस्टम दोरों ही सही तरीके से काम करते हैं जिसकी वज़े से उनकी रोग प्रति रोधक्षमता बढ़ती है और विमारियों से लड़ने में उन्हें काफी ज्यादा सहायता मिलती है। सो दोस्तो यदि आप भी अपने बच्चों को घी का सेवन कराएंगे तो वो किसी पी विमारियों से लड़ने के लिए सक्षम हो सकते हैं। बस आपको इसकी मातरा पर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। फिर चाहे आपके बच्चे एक साल के हो या फिर दस साल के। आपको अपने बच्चे की खाने के अंदर घीर डालना चाहिए लेकिन जरूरत से ज्यादा नहीं। क्योंकि किसी भी चीज की मातरा का जरूरत से ज्यादा होना आपके बच्चे के लिए हाने कारण भी हो सकता है। इस वीडियो को देखी और अपने व्यूस को हमाई सा शेयर करिए। मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजी।